ऐसे शब्द जो कि एक दूसरे के विपरीत अर्थ देते हैं विलोम शब्द कहलाते हैं। और आज हम अर्थ का विलोम शब्द के बारे में बड़े ही विस्तार से जानेंगे, तो वीडियो को पूरा देखें ताकि अर्थ का विलोम शब्द पूरी तरह से समझ में आ जाए। सबसे पहले हम जान लेते हैं कि अर्थ का विलोम शब्द क्या होता है। दोस्तों, अर्थ का विलोम शब्द अनर्थ होता है। अर्थ का मतलब क्या होता है, आइए जान लेते हैं। दोस्तों, अर्थ का मतलब होता है किसी चीज को परिभाषित करना। जैसे कि खाने का अर्थ होता है भोजन को अपने मुंह के अंदर लेकर चबाकर खाना। दोस्तों, अर्थ किसी चीज के मतलब को व्यक्त करता है। नेट के ऊपर जब हम किसी शब्द के अर्थ के बारे में सर्च करते हैं तो लिखते हैं कि कोमल का अर्थ क्या होता है। इस प्रकार से हर शब्द का अपना अर्थ होता है। अनर्थ का मतलब क्या होता है, आइए जान लेते हैं। अनर्थ के दो तरह के मतलब होते हैं। पहला मतलब होता है जिसका अर्थ न हो, यानी अनर्थ वह होता है जिसका किसी प्रकार का कोई अर्थ नहीं निकाला जा सकता है, जिसे अर्थहीन भी कहा जाता है। अनर्थ का दूसरा मतलब होता है कुछ बुरा करना, जैसे कि आप किसी लड़की को भगाकर ले जाती हैं तो यह समाज की नज़र के अंदर एक अनर्थ होता है। इस तरह से अर्थ का विलोम शब्द अनर्थ होता है, जो कि हमने जान लिया है। क्या आपको वीडियो अच्छा लगा बताना न भूलें। इसके साथ ही ऐसे ही विलोम शब्द जानने के लिए चैनल के लाल बटन को दबाकर सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबाना न भूलें।